स्टडी टॉक थ्री में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे no patrol zone along with the line of actual control. तो देखिए क्या मुद्दा है। आप चाइना की इश्यूज को जानते हैं। अभी हाल ही में एक बात सामने आई है, इंडिया और चाइना के बीच कोई भी पेट्रोलिंग जोन नहीं रहेंगे। क्या ये सही है? क्या इससे भारत को कोई परेशानी होगी? आइए इसके बारे में बात करते हैं। आप गोगरा पोस्ट के बारे में जानते ही होंगे, जो ईस्टर्न लद्दाख में है, जहां पर से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल गुजरता है। ऊपर में आपको दौलत बेग ओल्डी, उसी के ठीक नीचे दसांग प्लेन और उसके बाद गलवान वैली है। वहां पर ठीक उसके नीचे आपको हॉट स्प्रिंग की एरिया मिलते होंगे और वहीं पर आपको गोगरा पोस्ट मिलते हैं। बात यह है कि शनिवार को बारह बार कोर कमांडर की मीटिंग हुई, जहां पर यह निश्चित किया गया था कि गोगरा पोस्ट में डिसएंगेजमेंट होंगे और वहां पर कोई पेट्रोलिंग जोन नहीं रहेंगे, यानी ना ही चाइना और ना ही भारत उस क्षेत्र में पेट्रोलिंग करेंगे, ताकि कोई भी युद्ध जैसा माहौल ना हो, कोई क्लैश ना हो। ये आइडिया उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में हुआ था, कोई भी सेना का नुकसान ना हो, इसीलिए। बात 1959 की है, चाइना द्वारा ये दबाव दिया जाने लगा कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के क्षेत्र में क्षेत्र जो है वो हमारा है। आगे चलकर उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ और आगे 21 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में उस समय युद्ध ही चल रहा था और चाइना सीज फायर के लिए डिक्लेरेशन कर दिया कि इतना एरिया हमारा है, हम इस एरिया में पेट्रोलिंग करेंगे। और उसी समय सेना को करीब 20 किलोमीटर तक पीछे लाया गया। वहीं से शुरू हुआ बफर जोन का और वहीं से निर्धारित हुआ बफर जोन। उसके बाद दो हज़ार तेरह की एक घटना जो डेप्सांग क्षेत्र में एक रोड की शुरुआत हुआ, दौलत बेग ओल्डी रोड, जो नादान पोस्ट से तक के लिए था। अगर आप देखें डेप्सांग एरिया वो काफी प्लेन एरिया है। उस समय चाइनीज ट्रूप ने यहाँ पर टेंट लगाना शुरू किया। इसी को देखते हुए भारत और चाइना के बीच इसके बारे में बात हुआ ताकि इसे सुलझाया जा सके। हमें उस समय भारत द्वारा ही ये कॉन्सेप्ट लागू किया गया था कि हमें यहाँ पर no patroling zone कर देना चाहिए। ऐसे भी पूरा एरिया हमारा है, लेकिन हमारी सेना पहले लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तक पेट्रोलिंग करने के लिए जाते थे, लेकिन चाइना वहां पर बार-बार डिस्टर्बेंस खड़ा करते थे, इसीलिए वहां पे प्रॉब्लम शुरू होने लगी और वहीं से शुरू हो गया no patroling zone की। तो पेट्रोलिंग क्या है और इसका इम्पोर्टेंट क्या है? जहाँ पर जहाँ पर अनडिसाइड बाउंड्री होता है, वहाँ पर no patroling Zone किया जाता है। हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के बारे में जानते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई भी एग्रीमेंट साइन नहीं हुआ कि ये बाउंड्री इसका है और ये बाउंड्री इसका है, यानी भारत और चाइना की। तो यहाँ पर लगातार भारत और चाइना दोनों पेट्रोलिंग करते हैं और दोनों बार-बार इस जगह पर आते जाते रहते हैं ताकि इस एरिया को सुरक्षित रखा जाए। इसके लिए भारत पर एक ग्रुप भी है जिसे हम चाइना स्टडी ग्रुप कहते हैं, जिसे हम उन्नीस सौ पंचानवे में स्टैब्लिश किए थे। चाइना स्टडी ग्रुप कैसे काम करता है? China study group central government को बताता है कि हमें किस लाइन तक जाना है, हमारे जवान कितने अंदर तक जाएंगे, ये सभी प्रकार की निर्णय चाइना स्टडी ग्रुप द्वारा लिया जाता है। और पूरा लद्दाख क्षेत्र में आपको ऐसे 60 patrolling Zone मिलेंगे। यहाँ पर मैप के आधार पर या तो सैटेलाइट पिक्चर के आधार पर या तो जियोग्राफिकल आधार पर निर्धारित की जाती है कि जवान को कहाँ तक पेट्रोलिंग करना है। अगर आप देखें अभी भी भारत एलएसी के थोड़ा पीछे ही रहते हैं, हालांकि हम ये कोशिश करते हैं कि हम थोड़ा आगे जाएं। अगर आप देखें तो ऐसे 10 patrolling Zone आपको मिलेंगे जहां पर भारत और चाइना डिफर करते हैं। Galwan area, PP fourteen, hot spring जो कि है जो कि गोगरा पोस्ट, रसवा वाला, ऐसे और भी बहुत सारा है जहां थोड़ा क्रिटिकल रहता है। अगर आप देखें तो no patroling Zone अभी भी गोगरा पोस्ट में ही बनाया गया है, लेकिन ये तीसरा है जिसे दोनों सेनाएं पीछे हट रही है। आपको याद होगा पिछले साल गलवान वैली में ये मुद्दा हुआ था, इसमें दोनों सेना पीछे हटा था ताकि कोई भी क्लासेस ना हो और तनाव ना बढ़े, इसके लिए दोनों सेना को पीछे हटना पड़ा था। पेंगोंग सो एरिया को भी आप देख सकते हैं, ये भी एक no patroling Zone है जहां पर फिंगर पॉइंट है। अगर आप देखें तो इससे भारत को कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है। हम जहां तक पेट्रोलिंग करने जाते थे अब वहां तक नहीं जा पाते हैं, यानी हम एलओसी तक जाते थे। यहाँ पे एक प्रश्न है, पर आपको सोचना चाहिए ये जो सस्पेंड किया गया है क्या ये परमानेंट है, क्या ये ऐसा ही रहेंगे? लेकिन भारत के ऑफिसर्स का ये कहना है कि ये परमानेंट नहीं है, कुछ समय के लिए ये है। जैसे ही लद्दाख पर प्रॉब्लम सुलझ जाएंगे तब तक के लिए यहाँ पर no patroling Zone बनाए के रखा गया है। ऑफिसर्स के मुताबिक लद्दाख पर डिसएस्केलेशन होना चाहिए।
ऑफिसर्स के मुताबिक लद्दाख पर डी एस्केलेशन होना चाहिए। ये तो डिसएंगेजमेंट है, आपको पता होगा दोनों तरफ से पचास पचास हजार तक सेनाई होगी, इतना यूटिलारी होगी। ये सब जब उस जगह से विड्रॉ किया जाएगा तब वहां पर डी एस्केलेशन होगा। तो ये जब तक नहीं हो जाए तब तक वहां पर no patroling zone बने रहेंगे। आज के लिए धन्यवाद। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।